नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel objective center पर। इस वीडियो में हम लोग स्पोर्ट यानी कि खेल से संबंधित क्वेश्चन देखेंगे जो कि आपके एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण रहेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर पहला क्वेश्चन है कि आधुनिक ओलंपिक खेलों का आरंभ कब हुआ था? ऑप्शन अठारह सौ पंचानवे, अठारह सौ अट्ठानवे, अठारह सौ छियानवे, अठारह सौ बानवे। तो देखिए आधुनिक ओलंपिक खेलों का जो आरंभ हुआ था यह अठारह सौ छियानवे ईस्वी में हुआ था। तो यहाँ पर इसका सी आंसर करेक्ट हो जाएगा, अठारह सौ छियानवे ईस्वी में। कहाँ पर हुआ था? तो यूनान के एथेंस में आरंभ हुआ था। तो यहाँ पर इसका सी आंसर करेक्ट हो जाएगा। दूसरा है कि राष्ट्रमंडल खेलों की शुरुआत कब हुई थी? तो जो राष्ट्रमंडल खेल हुआ था पहली बार, इसकी शुरुआत जो की गई थी यह 1930 ईस्वी में किया गया था। और यह कहाँ पर हुआ था? तो यह कनाडा के हैमिल्टन में हुआ था। तीसरा क्वेश्चन है कि राष्ट्रमंडल खेल कितने वर्षों के अंतराल पर आयोजित किया जाता है? छः वर्ष, चार वर्ष, तीन वर्ष, दो वर्ष। तो जो राष्ट्रमंडल खेल होता है यह चार वर्ष के अंतराल पर आयोजित किया जाता है। तो तीसरे का यहाँ पर बी आंसर करेक्ट हो जाएगा। चौथा क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि राष्ट्रमंडल खेल वर्ष 2018 में कहाँ पर आयोजित हुआ था? Australia, Melbourne, Tokyo, Glasgow. तो देखिए जो 2018 का राष्ट्रमंडल खेल हुआ था यह हुआ था ऑस्ट्रेलिया में। तो यहाँ पर इसका फोर का ए आंसर करेक्ट हो जाएगा। और यह ऑस्ट्रेलिया के गोल्ड कोस्ट में हुआ था। पांचवा क्वेश्चन है कि पहले एशियाई खेल का आयोजन कब हुआ था? तो पहले एशियाई खेल का जो आयोजन किया गया था यह मार्च उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में किया गया था। और कहाँ पर किया गया था? तो देखिए एशियाई खेल का जो शुभारंभ हुआ था यह चार मार्च उन्नीस सौ इक्यावन को हुआ था और यह नेशनल स्टेडियम नई दिल्ली में हुआ था। और उसका उद्घाटन डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने किया था, जो कि भारत के प्रथम राष्ट्रपति थे। और इसमें कुल ग्यारह देशों के चार सौ नवासी खिलाड़ियों ने भाग लिया था। तो इतना आपको याद रखना है। छठा क्वेश्चन है यहाँ पर, वर्ष 2018 के एशियाई खेलों का आयोजन कहाँ हुआ था? तो वर्ष 2018 के एशियाई खेलों का जो आयोजन किया गया था यह जकार्ता इंडोनेशिया में हुआ था। तो यहाँ पर इसका सी आंसर करेक्ट हो जाएगा, जकार्ता इंडोनेशिया। अब है सातवां क्वेश्चन कि भारत का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? तो आपको भी पता होगा कि जो भारत का राष्ट्रीय खेल है वह हॉकी है। क्रिकेट किसका है? तो इंग्लैंड का है। और इसके बाद अगर हम लोग बात करें बेसबॉल, तो बेसबॉल कहाँ का है? यूएसए का है।
चलिए आगे चलते हैं। आठवां क्वेश्चन है कि विजय हजारे ट्रॉफी किस खेल से संबंध रखता है? बेसबॉल, हॉकी, क्रिकेट, पोलो। तो देखिए जो विजय हजारे ट्रॉफी है इसका संबंध क्रिकेट से है। क्रिकेट से और भी ट्रॉफियाँ होती हैं, जैसे कि आपको हो गया विश्व कप हो गया, ईरानी ट्रॉफी हो गया, देवधर ट्रॉफी हो गया, दिलीप ट्रॉफी हो गया। ये सब किससे संबंधित है? क्रिकेट से। तो यहाँ पर हमारा सी आंसर करेक्ट हो जाएगा, क्रिकेट। अब है क्ले कोर्ट किस खेल से संबंध रखता है? तो देखिए जो क्ले कोर्ट है यह जो संबंध रखता है यह टेनिस से संबंध रखता है। बाकी टेनिस से और भी संबंध रखते हैं, जैसे कि आपका हो गया clay court, grass court, break point, match point, fault, grip, ये सब हो गया। तो ये सब संबंध रखते हैं टेनिस से। अब यहाँ पर है दसवां क्वेश्चन कि वॉलीबॉल में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है। देखिए यहाँ पर वॉलीबॉल की बात कर रहा है तो वॉलीबॉल में जो खिलाड़ियों की संख्या होती है वह छः होती है। तो वॉलीबॉल में खिलाड़ियों की संख्या छः होती है। अगर यहीं पर बास्केटबॉल की बात करता तो वहाँ पर पाँच हो जाता। तो बास्केटबॉल में पाँच होता है, वॉलीबॉल में छः होता है और इसके बाद जो बेसबॉल होता है उसमें नौ होता है। तो बेसबॉल में नौ, वॉलीबॉल में छः, बास्केटबॉल में पाँच। तो इतना अंतर आपको रखना है याद। देवधर ट्रॉफी किस खेल से संबंध रखता है? तो जो देवधर ट्रॉफी होता है इसका संबंध है क्रिकेट से। बाकी और भी ट्रॉफियाँ होती हैं क्रिकेट से, जैसे कि आपका हो गया विश्व cup, Irani trophy, Deodhar trophy, Ranji trophy, Duleep trophy, ये सब क्रिकेट से संबंध रखते हैं। बाकी अगर बात करें फुटबॉल की तो फुटबॉल में आता है जो आपका, जैसे कि डूरंड कप हो गया, रोवर्स कप हो गया, Santosh trophy, Merdeka cup, FIFA विश्व कप, ये सब फुटबॉल से संबंधित हैं। हॉकी की बात करें तो आपका हॉकी से आता है हॉकी विश्व कप, अजलान शाह कप, ध्यानचंद्र यानी कि जो मेजर ध्यानचंद थे इंडिया के, उन्हीं के नाम पर ये ट्रॉफी है, मेजर ध्यानचंद ट्रॉफी। फिर आगा खां कप, ये हो गया। क्रिकेट तो हम आपको बताए ही हैं। बाकी है बैडमिंटन का, तो बैडमिंटन का जैसे कि आपका मलेशियन कप हो गया, थॉमस कप हो गया, उबेर कप हो गया, you thought cup हो गया, नारंग कप हो गया, ये सब बैडमिंटन से संबंध रखते हैं। बारह नंबर का क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा बैडमिंटन से संबंधित कप या ट्रॉफी है? तो बैडमिंटन के बारे में अभी हमने आपको बताया है, तो बैडमिंटन में आता है आपका नारंग कप, तो नारंग कप बैडमिंटन से संबंध रखता है। तो यह हो गया। ईरानी ट्रॉफी जो है यह आपका पड़ता है क्रिकेट से संबंध है। तेरह नंबर का क्वेश्चन है कि ब्रेक पॉइंट किस खेल से संबंधित है? हॉकी, टेनिस, बॉक्सिंग, शतरंज। तो जो ब्रेक पॉइंट है यह टेनिस से संबंध रखता है, टेनिस से संबंध रखता है ये ब्रेक पॉइंट। और मैच पॉइंट भी टेनिस से है, डबल फॉल्ट भी आपका टेनिस से, ग्रिप और क्ले कोर्ट ये सब टेनिस से संबंध रखता है।
और अगर बात करें और भी चीज़ का, जैसे कि आपका हॉकी है, तो हॉकी का जैसे सेंटर फॉरवर्ड हो गया, पेनाल्टी स्ट्रोक हो गया, फ्लिक हो गया, स्कूप हो गया, बुली, पुश इन, ये सब हॉकी से संबंध रखते हैं। बाकी अगर बात करें बॉक्सिंग से, तो बॉक्सिंग में होता है जैसे कि आपका बेल्ट हो गया, पंच हो गया, hook, hang on, heel, knockout, ring, bolo punch, kidney punch, ये सब बॉक्सिंग से संबंध रखते हैं। बाकी अगर बात करें शतरंज का, तो शतरंज में होता है checkmate, stalemate, castling, bishop, knight, rook pole, grand master, ये सब शतरंज से संबंधित हैं। नॉकआउट शब्द का प्रयोग किया जाता है किसके लिए? देखिए जो नॉकआउट शब्द का प्रयोग किया जाता है यह बॉक्सिंग के लिए यूज किया जाता है। तो नॉकआउट हो गया, या फिर रिंग हो गए, या बोलो पंच हो गया, या किडनी पंच हो गया, या हुक हो गया, या रिंग हैंग ऑन हो गया, हिल हो गया, बेल्ट पंच, ये सब बॉक्सिंग से संबंध रखते हैं। अगर बात करें क्रिकेट की, तो देखिए क्रिकेट में होता है आपका जैसे बेल्स हो गया, डेड बॉल हो गया, गली हो गया, मिड ऑफ हो गया, एक्स्ट्रा कवर हो गया, थर्ड मैन हो गया, गूगली हो गया, चाइना मैन, ये सब संबंध रखते हैं क्रिकेट से। कनाडा का राष्ट्रीय खेल क्या है? तो देखिए जो कनाडा का राष्ट्रीय खेल होता है यह आइस हॉकी होता है। हॉकी आपका इंडिया का होता है। और ये जो रहा आपका फुटबॉल, तो रूस और ब्राज़ील दोनों का क्या होता है? फुटबॉल होता है। जूडो जो है यह जापान का होता है। बेसबॉल किस देश का राष्ट्रीय खेल है? तो देखिए जो बेसबॉल है यह आपका अमेरिका का राष्ट्रीय खेल है। रूस का यहाँ पर बात करें तो रूस का होता है फुटबॉल। मलेशिया का अगर बात करें तो मलेशिया का होता है बैडमिंटन। स्पेन का होता है सांड युद्ध। सत्रह नंबर क्वेश्चन है, ग्रिप किस खेल से संबंध रखता है? तो अभी हम आपको पहले ही बताए हैं जो ग्रिप का संबंध है यह है टेनिस से। तो यहाँ पर इसका ये आंसर करेक्ट हो जाएगा। जापान का प्रमुख खेल कौन सा है? तो देखिए जो जापान का प्रमुख खेल होता है वह होता है जूडो। जा से जापान, जा से जूडो, याद रखना है आपको। क्रिकेट जो है यह आपका इंग्लैंड का है। हॉकी जो है इंडिया का है। जो बेसबॉल है यह आपका अमेरिका का है। जूडो आपका जापान का है। बैडमिंटन किस खेल, किस देश का प्रमुख खेल है? तो देखिए जो बैडमिंटन है यह जिस देश का खेल है वह है मलेशिया। चाइना का जो है तो चाइना का है टेबल टेनिस। रूस का अगर बात करें तो फुटबॉल है। तो स्पेन की अगर बात करें तो स्पेन का है सांड युद्ध। बीस नंबर का आप क्वेश्चन है कि खो खो खेल में खिलाड़ी एक तरफ कितने होते हैं? तो खो खो जो होता है उसमें एक तरफ में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? तो खो खो में खिलाड़ियों की संख्या होती है नौ। तो बीस का ए आंसर करेक्ट हो जाएगा।
नौ। वाटर पोलो में एक पक्ष में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? तो देखिए वाटर पोलो में एक पक्ष में खिलाड़ियों की जो संख्या होती है वह होता है सात। तो वाटर पोलो में सात हो जाएगा करेक्ट आंसर। बाईस नंबर क्वेश्चन है कि फुटबॉल में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? देखिए फुटबॉल में खिलाड़ियों की जो संख्या होती है वह ग्यारह होता है। और भी होता है जैसे कि एच सी एफ, इसे रट लीजिए। इसमें क्या होता है, हॉकी, क्रिकेट और फुटबॉल, इन सब में खिलाड़ियों की संख्या ग्यारह होती है। H C F, hockey, cricket, football, इन सब में खिलाड़ियों की संख्या ग्यारह होती है। तेईस नंबर क्वेश्चन है कि 2018 का राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार किसे दिया गया था? देखिए जो 2018 का राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार मिला था यह विराट कोहली और इसके बाद मीराबाई चानू, दो लोगों को दिया गया था। तो मीराबाई चानू इसमें ऑप्शन नहीं है, तो विराट कोहली है, तो विराट कोहली है यहाँ पर करेक्ट आंसर। और मीराबाई चानू को भी 2018 में ही राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार दिया गया था। चौबीस नंबर क्वेश्चन है कि द्रोणाचार्य पुरस्कार की शुरुआत कब हुई थी? तो द्रोणाचार्य पुरस्कार की जो शुरुआत किया गया था यह उन्नीस सौ पचासी ईस्वी में किया गया था। तो चौरा यहाँ पर चौबीस का बी आंसर करेक्ट हो जाएगा उन्नीस सौ पचासी। और द्रोणाचार्य पुरस्कार जो पाते हैं उनको क्या दिया जाता है? तो देखिए खेल प्रशिक्षकों द्वारा की गई उत्कृष्ट सेवाओं हेतु द्रोणाचार्य पुरस्कार दिया जाता है और इसमें गुरु द्रोणाचार्य की प्रतिमा दी जाती है, प्रशस्ति पत्र दिया जाता है, पाँच लाख रुपए दिए जाते हैं और समारोह परिधान प्रदान किया जाता है। ये हो गया हमारा द्रोणाचार्य पुरस्कार के बारे में। तो दोस्तों ये इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे जो कि आपके स्पोर्ट्स से संबंधित हैं। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। ऐसे और भी वीडियो हम लाएंगे आपके लिए स्पेशल स्पेशल। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.